नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आज इस नए वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे। यहाँ पे दोस्तों केंद्रीय विद्यालय crpf phaphamau की तरफ से संविदा भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। अगर बात करें सबसे ज्यादा पदों की तो यहाँ पे सबसे ज्यादा पद आपके टीजीटी के हैं, ठीक है। आप लोगों का बहुत ज्यादा कमेंट है कि सर टीजीटी की वैकेंसी नहीं आ रही, तो फाइनली इस पे टीजीटी की वैकेंसी जो है इंक्लूड की गई है। तो मैं आपको डिटेल से सारा दिखाने वाला हूँ, कब तक आपको फॉर्म भरना है, कब तक भेजना है, क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, कौन-कौन फॉर्म को भर सकता है, इंटरव्यू में किस डेट में जाना है, ए टू जेड सारी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको शेयर करने वाला हूं। तो आइए दोस्तों फटाफट मैं आपको ले चलता हूं इसकी नोटिफिकेशन और आपसे वेबसाइट की तरफ और दिखाता हूं डिटेल में सारी जानकारी। तो आइए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं, केंद्रीय विद्यालय crpf कैंप prayagraj की तरफ से दोस्तों आपका संविदा शिक्षक भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। अभी तक जितनी भी भर्तियां आई सबसे ज़्यादा पद आपको यहीं पे देखने को मिलेंगे। सबसे ज़्यादा कमेंट आ रहे थे सर टीजीटी की भर्ती नहीं आ रही, तो सबसे ज़्यादा टीजीटी के पद आपके यहाँ पे शामिल है। हम लोग डिटेल से बात करेंगे इस नोटिफिकेशन के बारे में। 27/1/2024 का नोटिफिकेशन है, वॉक इन इंटरव्यू भर्ती आपकी पूरी तरह से इंटरव्यू बेस पे होने वाली है। यहाँ नीचे आप देख पा रहे हैं केंद्रीय विद्यालय crpf prayagraj शैक्षिक सत्र 2024-25 के लिए अंशकालिक पार्ट टाइम कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिक शिक्षकों का पैनल तैयार करने हेतु प्राथमिक शिक्षक, टीजीटी, अंग्रेजी, hindi, गणित, विज्ञान एवं सामाजिक विज्ञान, कंप्यूटर अनुदेशक, योग शिक्षक, स्टाफ नर्स, काउंसलर, खेलकूद अनुदेशक, स्पेशल एजुकेटर एवं संगीत अनुदेशक विषयों में योग्य अभ्यर्थियों का दिनांक 8 एवं 9 फरवरी 2024 को प्रातः 8:30 बजे से परीक्षा साक्षात्कार आयोजित किया जाएगा। तो इन दो डेटों में आपका आयोजित होगा। अभी मैं सभी के लिए अलग-अलग डेट बताने वाला हूं कि किसको किस डेट में जाना है। पहले पूरी प्रक्रिया समझ लीजिए। विस्तृत विवरण हेतु विद्यालय की वेबसाइट यहाँ पे दी है, crpf Allahabad dot K V S dot A C dot in का अवलोकन करें। इच्छुक एवं योग्य अभ्यर्थी विद्यालय की वेबसाइट पर अनाउंसमेंट टैब में दिए गए निर्धारित बायोडाटा प्रोफार्मा को डाउनलोड करके दिनांक 7/2/2024 तक अपराह्न 2 बजे तक अपना आवेदन कार्यालय में जमा करवा सकते हैं। साक्षात्कार के दिन सभी अंकपत्र प्रमाण पत्रों की मूल व स्वप्रमाणित फोटो, अ, स्वप्रमाणित प्रति एवं फोटोग्राफ अवश्य लाएं। यानी कि दोस्तों आपको इसका ऑफलाइन फॉर्म जो है भर के जमा करना। लास्ट डेट जो जमा करने की डेट है वह है 7 फरवरी, ठीक है। अब जो भी भाई बहन इसमें जमा नहीं होगा फॉर्म वो वहाँ पे, अ, जो है साक्षात्कार में नहीं जाएगा। तो फॉर्म आपको भर के भेजना है। बायोडाटा प्रोफार्मा कैसे डाउनलोड करना है हम आपको अभी बता देते हैं, प्रोवाइड भी करवा देते हैं। डेट एक बार और देखिए, 7 फरवरी 2024 लास्ट डेट है फॉर्म वहाँ पे जमा करने की। फिर 8 तारीख और 9 तारीख को इसके इंटरव्यू रखे गए हैं। क्लियर है। चलिए अब बात करेंगे यहाँ पे पद के बारे में। यहाँ पे पद आपको देखने को मिलेगा साक्षात्कार की समय। तो देखिए टीजीटी hindi, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, समाज विज्ञान, कंप्यूटर अनुदेशक और स्पेशल एजुकेटर के लिए 8 फरवरी को जो है इंटरव्यू रखा गया है। 8:30 बजे से शुरू हो जाएंगे।
प्राथमिक शिक्षा यानी कि प्राइमरी, संगीत अनुदेशक, योग शिक्षक, खेलकूद अनुदेशक, स्टाफ नर्स और काउंसलर का 9 तारीख को रखा गया है साढ़े आठ बजे से, ठीक है, क्लियर हो गया। नोट नीचे यहाँ पे सीधा देखिए मेंशन किया गया है, केंद्रीय विद्यालय crpf prayagraj विज्ञापन में संशोधन करने या किसी स्तर पर बिना कारण बताए निरस्त करने का अधिकार रखता है। साक्षात्कार में भाग लेने कोई यात्रा भत्ता देय नहीं होगा। संविदा नियुक्त केंद्रीय विद्यालय संगठन के निर्देशों एवं नियमों के शर्तें अनुसार लागू होंगी। अब बात करेंगे यहाँ पे डिटेल से आपकी जो योग्यता, ठीक है, ये जनरल इंग्लिश में दिया है, जो इंग्लिश में पढ़ना चाहे पढ़ सकता है। अब ध्यान से समझिएगा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जितने भी जिलों से आ रही, जहां से भी आ रही है, सेम यही आपको लगने वाला, ध्यान से समझिएगा। एज देखिए 21 से 60 साल के बीच में है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आप बीई हैं, बीटेक है कंप्यूटर साइंस से, BCA, MCA, MSc computer science, MSc electronic with computer science, ठीक है, IT, ये सब है तो अप्लाई कर सकते हैं। बैचलर डिग्री या मास्टर डिग्री आपके पास है और उसके अलावा आपके पास जो है कंप्यूटर एप्लीकेशन से आपके पास डिप्लोमा है पीजीडी से तो भी अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री है आपके पास पीजीडी से, ओ लेवल है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। पीजी के साथ आपके पास ए लेवल है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। स्पोर्ट इंस्ट्रक्टर की बात करें तो बीपीएड है, एमए, एमपीएड वाले अप्लाई कर सकते हैं। योगा टीचर के लिए ग्रेजुएशन और equivalent degree from recognise university, ठीक है, 1 year diploma training in yoga, ठीक है, तो एक साल का है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, ग्रेजुएशन है तब भी अप्लाई कर सकते हैं। काउंसलर के लिए बीए बीएससी वाले अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए मिनिमम 1 ईयर एक्सपीरियंस इसमें मांगा गया काउंसलर के लिए। नर्स के लिए दोस्तों diploma degree in general nursing from any recognised university, ठीक है, बीएससी नर्सिंग वैलिड रजिस्ट्रेशन वाले अप्लाई कर सकते हैं। म्यूजिक इंस्ट्रक्टर के लिए बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सेकंड आपका सीनियर सेकेंडरी 50% मार्क्स साथ इंटरव्यू हुई है, बैचलर डिग्री आपका म्यूजिक से होना चाहिए तो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। वर्किंग नॉलेज आपके पास hindi इंग्लिश में होनी चाहिए। Eligibility criteria for the post आप यहाँ पे देखिए टीजीटी और पीआरटी के लिए एज यहाँ पे देखिए ध्यान से 21 से 60 साल आपका दोस्तों टीजीटी के लिए, पीआरटी के लिए आपका 18 से 60 साल, क्लियर हो गया आपका जो है प्राइमरी के लिए। आप देखिए यहाँ पे ध्यान समझिएगा, 4 ईयर इंटीग्रेटेड डिग्री, ठीक है, कोर्स रीजनल 50% मार्क के साथ, बैचलर डिग्री 50% मार्क से साथ, ठीक है। अब देखिए टीजीटी इंग्लिश के लिए दोस्तों आपका इंग्लिश सब्जेक्ट होना तीनों साल में कंपलसरी है, hindi के लिए hindi कंपलसरी है, टीजीटी सोशल साइंस के लिए जियोग्राफी, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स इनमें से आपका होना चाहिए। टीजीटी साइंस के लिए जूलॉजी, बॉटनी, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स के लिए फाइनली में आपका दोस्तों मैथमेटिक्स, प्लस यहाँ पे और भी सब्जेक्ट मेंशन किए गए कंप्यूटर साइंस, स्टैटिक्स वगैरह, तो आप अप्लाई कर पाएंगे। नीचे आप देख पा रहे हैं बीएड आपके पास होना चाहिए या इक्विवेलेंट डिग्री होनी चाहिए। फिर आपके पास सीटेट सेकेंड पेपर आपको पास आउट होना चाहिए, ठीक है, इंग्लिश और hindi में पढ़ाने का ज्ञान, कंप्यूटर नॉलेज आपके पास टीजीटी वालों के होने चाहिए। अब बात करेंगे फॉर प्राइमरी टीचर के लिए, तो ध्यान से आप देख पा रहे हैं यहाँ पे 50% मार्क्स साथ आपका, अ, डिप्लोमा है, ठीक है, यानी कि दोस्तों D L Ed B T C तो अप्लाई कर सकते हैं, बी एल एड 50% मार्क्स साथ है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आप देख पा रहे हैं Qualified in the central teacher eligibility test paper first conduct by government of India. CBSE board की तरफ से जो भी आपका होता है सीटेट क्वालिफाइड होना चाहिए, कंप्यूटर की नॉलेज होनी, hindi इंग्लिश में पढ़ाने का ज्ञान होना चाहिए। स्पेशल एजुकेटर यानी कि प्राइमरी के लिए बात करें दोस्तों तो यहाँ पे देख पा रहे हैं टेन बारहवीं प्लस प्लस जो है two year DElEd special education आपके पास होना चाहिए। स्पेशल एजुकेशन वाले बच्चे यहाँ पे अपना देख लेंगे, ये इनके पास होना चाहिए, तो आप स्पेशल एजुकेटर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ये पूरा स्पेशल एजुकेटर के लिए दिया हुआ पूरा जितना भी है ये सब, ठीक है। ये तो हो गया दोस्तों आपका नोटिफिकेशन और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सभी के लिए है। किसी किसी ज़िले में आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नहीं निकालते हैं क्वालिफिकेशन का, तो आपको यही हर जगह मान्य है। क्लियर हो गया। अभी देखिए फॉर्म आपको कैसे डाउनलोड करना है, तो इसकी वेबसाइट पे चलना है, मैं आपको दिखा देता हूँ डिटेल में, ठीक है। और ये ओपन करना है गूगल, उसके बाद टाइप करना है CRPF Allahabad K B S dot A C dot in, search वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। नीचे आना है, यहाँ पे देख पर केंद्रीय विद्यालय CRPF इलाहाबाद वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। उसके बाद आप देखिए ये क्रॉस करके इसको हटा देना है, नीचे आना है और नीचे आएंगे और नीचे थोड़ा सा यहाँ पे थोड़ा सा देखिए यहाँ पे अनाउंसमेंट व्यू ऑल व्यू वाले ऑप्शन पे हमको क्या करना दोस्तों, क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे जो नोटिफिकेशन शो हो जाएंगे, तो ठीक है। आप ध्यान से देख पा रहे हैं biodata proforma for contractual teachers, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों ये ऑफलाइन फॉर्म है इसका, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे तो इसका दोस्तों जो ऑफलाइन फॉर्म है वो इस तरह से देखिए दोस्तों डाउनलोड हो जाएगा, एप्लीकेशन फॉर्मेट कंट्रेक्चुअल स्टाफ, ठीक है। इसको पूरा आपको कंप्लीट भरना है, ध्यान से आप देख लीजिए, कोई गलती आपको नहीं करना है, जो भी चीज़ें हैं आपके पास, ठीक है। इसको भरने के बाद आपका जो भी आपने पढ़ाई करके सबको फोटो कॉपी लगाना, सिग्नेचर करना, फोटो पेस्ट करना है, एक लिफाफे में भर के दोस्तों आपको CRPF phaphamau KVS विद्यालय में आपको 7 फरवरी लास्ट डेट है, एक बार और ध्यान दीजिए, 7 फरवरी 2024 लास्ट डेट है फॉर्म जमा करने की। इसके पहले तक आपका फॉर्म जमा हो जाना चाहिए। पूरा नोटिफिकेशन पढ़ना तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जो मैं नोटिफिकेशन अभी दिखा रहा था यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे, डाउनलोड अगेन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्तों आपका जो नोटिफिकेशन है फाइनली देखिए ये डाउनलोड हो चुका है। इन दोनों को दोस्तों हम अपने टेलीग्राम चैनल पे दे देंगे फॉर्म और पूरा नोटिफिकेशन, और जो टेलीग्राम चैनल का लिंक है वो आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। जो भी सभी प्रकार के फॉर्म हम आपको टेलीग्राम चैनल पर दे देते हैं, आप लोग उसको फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। तो इस तरह से ये रही दोस्तों आपकी भर्ती की अपडेट। तो आप लोग इसको फॉर्म भर के जमा कर दीजिए। कोई दिक्कत है, कोई प्रॉब्लम किसी प्रकार की, तो आप मुझसे कमेंट करके जानकारी ले सकते हैं। अगर आपको मुझसे डायरेक्टली बातचीत करना है तो जो इंस्टाग्राम का आपका लिंक है वो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, उसको ज्वाइन करके भी आप मुझसे डायरेक्टली बातचीत कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को जरूर प्रेस कर लें, ताकि जो भी अदर जिलों की भर्ती आए किसी भी प्रकार की, चाहे वो परमानेंट हो चाहे वो संविदा हो, आपको नोटिफिकेशन दोस्तों स्वतः मिलते रहें, आप मिस ना करें। अब इस वीडियो को समाप्त करेंगे। जय हिंद, जय भारत।